कि ते रा इश्क भी कमाल है तेरा इश्क भी कमाल है होश भी है नशा किया है तो कुछ हड़ सक आज अगर हम आज के संदर्ब में बात करें तो आज इश्ग को हमने एक दखियान उसी सोच के नीचे दबा अगर गौर से हम देखें तो हम सब कहते हैं कि हमें तुम से बे इंतहा नहीं है लेकिन इस मुहबत को हमने अपनी मर्दानगी की जूटी चाक के नीचे दबा रखा है तो ऐसी लोगों के लिए हैं, आज उस समाच के तबके की बात करनी हैं, जो हमेशा कहते हैं कि मैंने अपनी मरदानगी के लिए ये किया, वो क्या व. व. तो ऐसे लों के लिए तुम मर्द नहीं हो. गर किसी को छेड़ कर, गर किसी को छेड़ कर जरासा खुश हो जा रहे हो. किसी को सुनसान सडक पर पाकर, गर जबरदस्ती उसका हाथ पकड ले रहे हो. किसी की चीक्षों को इगनॉर कर जो चुप चाप चले जा रहे हैं अग्ले दिन इसी खवर को अख़बार में पण अग्ले दिन इसी खबर को अखबार में पर सब्कार पर जो चार सवाल उठाए जा रहे हो, खुद की बात है तो तलवारे तान लेते हो, आम बात है, खुद की बात है तो तलवारे तान लेते हो, लेकिन किसी और के लिए एक स्टैंड लेने से जो तुम खुद कतरा रहे हो, इस दक्यानूसी सोच पर, अपनी इस दक्यानूसी घस्ट या सोच पर, जो तु सर्वपरी मान मुस्कुरा रहे हो तो शर्म कर रहे हो इस तरह तुम मर्द नहीं है इस सोसाइटी के हर प्रॉब्लम मालूम है तुमको इस सोसाइटी के हर परिशानिया मालूम है तुमको लेकिन अपनी भागेदारी देने से भी तो तुम खुद ही कत्रा रहे हो देश बदलेंगे, समाज बदलेंगे आज हर गली, हर नुकड पे सुनते हो देश बदलेंगे, समाज बदलेंगे लेकिन आज तक अपनी उस सोच को उसी हाशे पर छोड़ कर जो बढ़े जा रहे हो तो शर्म करो यार तुम मर्द नहीं हो लड़कियों को देवी का स्वरूप मानते हो यह हम भारत में लड़कियों को देवी का स्वरूप मानते हो एक तरफ उनकी बड़ी-बड़ी मंदिरें बनवाते हो लेकिन दूसरी तरफ कन्या ब्रून हत्या को बढ़ावा भी देते हो आज तक आज तक जो लड़कियों को कम तर समझे जा रहे हो तो शर्म करो यार तुम मर्द नहीं है किसी की बेटी के सपनों को किसी की बेटी के सपनों को जो घर की चार दिवारी में बांध जा रहे हो मान मर्यादा इज़त इज़त मान मर्यादा का जो जूठा चोला पहना कर उनको जंजीरों में जक्डे जा रहे हो इस जुटी शान पर इस जुटी शान पर जो हर वक्त तुम इतरा रहे हो तो शर्म करो यार तुम मर्द नहीं हो सबकी आँखों में आशाय होती है सबके जहन में इच्छाय होती है लेकिन हर दफा जो उसकी च्छाओं को अपने पैरो तले कुचल तुम मुस्कुरा रहे हो तुम शर्म करो यार तुम मर्द नहीं हो आखिर में तुम मर्द अपने आपको कहना चाहते हो हागर मर्द बनने का तुमको वाकई में शौक है हागर सच में अपने इमान का अपने जमीर का तुम में जरा सा भी खौफ है तो सुनो तो गोर से सुनो जिस दिन उस अबला के अबिला शाओं की तुमको कद्र हो जिस दिन हर स्त्री हर महिला के प्रती इज़त का भाव हो उस दिन कहना तुम मर्द हो शुक्रिया